क्या सच में इंडिया पर cyber Attacks हो रहे हैं? ऐसी चीज़ें हो रही हैं मार्केट में, मेरे साथ भी हुई हैं। ये वीडियो बनाने से पहले मैंने अपने आप को काफ़ी रोका, पहले वेट किया और कोशिश किया कि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, but at the end problem solve नहीं हुई। और प्रॉब्लम एक नहीं है, cyber security से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं। एक एक करके मैं सारी प्रॉब्लम्स आप सभी लोगों के साथ शेयर करता हूं। अगर आपके साथ भी कोई प्रॉब्लम ऐसी होती है तो कमेंट्स में ज़रूर बताना, ताकि मुझे भी पता चले और पहले से मैं अवेयर हो जाऊं और आप भी पहले से अवेयर हो जाएं। इसीलिए मैं अपनी प्रॉब्लम शेयर कर रहा हूं आपसे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम से लेकर चलते हैं, सौरभ जोशी ब्लॉग्स, आप सभी को पता होगा इंडिया के नंबर वन ब्लॉगर हैं। उनका Instagram अकाउंट आर्ट्स वाला और उनका ऑफिशियल अकाउंट सस्पेंड हो गया। कुछ लोगों ने सस्पेंड किया था, ग्रुप बना हुआ था, और पीयूष का भी अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया था रिपोर्ट करके, या फिर कोई ग्लिच पता लग गया होगा उन्हें Instagram का, उस वजह से उन्हें रिपोर्ट कर करके उनके अकाउंट्स ब्लॉक करवाए। और उसके बाद में हालांकि उन्हें अपनी वीडियो में सब कुछ बताया हुआ है, साइड में आप देखो, मैंने भी दिखा दिया ये, और उनकी चैनल पे जाके देख सकते हो आप वीडियो। और सौरभ के दोनों अकाउंट सस्पेंड करवाने के बाद में साहिल भाई को भी धमकी दी जा रही थी। खैर अभी सौरभ जोशी का तो अकाउंट रिकवर हो चुका है, धीरे धीरे उनके बाकी अकाउंट्स भी रिकवर हो जाएंगे। ऐसी चीज़ें हो रही हैं मार्केट में, मेरे साथ भी हुई हैं, सारी चीज़ें शेयर करूंगा। और जो Twitter का है वो तो स्पेशली आपको देखना पड़ेगा क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा ही सीरियस है। तो चलिए एक एक करके हम चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं। क्या सच में इंडिया पर cyber Attacks हो रहे हैं? इसका आंसर कुछ स्पेसिफिक नहीं हो सकता है, हाँ भी और ना भी। 50-50% चांसेस हैं अपने अपने अकॉर्डिंग। जिसके साथ ये सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं उनके लिए अटैक है, और जिनके साथ नहीं हो रही हैं उनके लिए अटैक नहीं है। खैर जो भी हो, प्लेटफॉर्म और यूजर दोनों का हक बनता है कि इन सारी चीज़ों को मिलकर सॉल्व किया जाए। मैंने कोशिश करी बट प्लेटफॉर्म्स के रिप्लाई नहीं आए। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने Twitter अकाउंट की बात कर लेते हैं। वैसे मेरे ज़्यादा फॉलोअर्स नहीं है बट मेरे साथ प्रॉब्लम हुई तो मैं शेयर कर रहा हूँ। किसी के साथ भी हो सकती है, बड़े क्रिएटर के साथ भी हो सकती है, छोटे क्रिएटर के साथ भी हो सकती है, क्योंकि Twitter पे मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता था। अभी मैंने कुछ टाइम पहले ही I mean अगस्त स्टार्टिंग से मैंने सोशल मीडिया से लीव कर लिया था, बट Twitter को रहने दिया था क्योंकि वहाँ पे कुछ क्रिएटर्स ऐसे हैं जिनको मैं फॉलो करता था और कुछ सीखने के लिए उन्हें फॉलो किया हुआ था मैंने वहाँ। तो बात है तेईस अगस्त की। तेईस अगस्त को मेरे को नोटिफिकेशन आया और मैं Twitter पर गया। कुछ न्यू पोस्ट आई थी क्रिएटर्स की, मैंने देखी और मैंने Twitter की विंडो क्लोज कर दी। उसके बाद में एक दिन का गैप था, मैं सोशल मीडिया पे एक्टिव नहीं था, तो जाहिर सी बात है Twitter को भी विजिट नहीं कर रहा था। तो Twitter का 25 अगस्त को मुझे एक मॉर्निंग के टाइम में मेल आता है जिसमें बताया गया था, मैंने मेल मेंशन भी किया है, आगे देख लो आप, Jitendra, hello Jitendra Maurya, your account Jitu12x has been suspended for the violation. और Twitter के रूल्स हैं, सबसे पहले मैंने रूल्स पढ़े वहाँ पे, ऐसा मैंने कुछ भी नहीं किया था। पहले मैंने ईमेल विजिट किया था एंड then उसके बाद जो जो किया था मैं बता रहा हूँ। फिर मैंने Twitter के रूल्स पढ़े, ऐसा मैंने कुछ भी नहीं किया था क्योंकि मैंने विजिट ही नहीं किया तो मैं करूंगा क्या। मतलब इनने ये बोला है कि मैं अगर नया अकाउंट भी बनाने की कोशिश करता हूँ तो वो भी सस्पेंड कर दिए जाएंगे, और अगर आपको लगता है कि हमने गलती करी है आपका अकाउंट सस्पेंड करके, तो आप सिंपली यहाँ से जाके अपील कर सकते। उसके बाद में मैंने सपोर्ट टीम को अपील नहीं किया और मैंने ईमेल को स्विच कर दिया। सीधे मैंने Instagram खोला। जैसे ही मैंने Instagram खोला, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो स्क्रीनशॉट दिख रहा है कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई दे रहा था। अकाउंट विजिट किया तो वहाँ पे कुछ गिवअवे चल रहा था, CryptoCurrency का कुछ गिवअवे चल रहा था। तो और मेरा बायो एडिट कर दिया गया था और बायो में जो मेरी YouTube चैनल की लिंक लगी थी वहाँ पे कोई गिवअवे की लिंक लगाई हुई थी और अकाउंट में सारी चीज़ें एज it is थी, मतलब नाम भी था, यूज़र नेम भी था, सब कुछ था, बट बायो चेंज किया गया था और उसकी प्रोफाइल चेंज की गई थी और बैनर मैंने खुद ही हटाया हुआ था काफ़ी टाइम से। काफ़ी सारे ऐसे ट्वीट्स किए गए थे, करीब 150 के अप्रॉक्सीमेटली ट्वीट्स किए गए थे, मैंने सब काउंट किए थे एक एक करके। और उसके बाद में ये ट्वीट्स जो आपने देखे हैं कि डेफिनेटली इससे अकाउंट सस्पेंड होगा, क्योंकि कोई भी सोशल मीडिया अगर आप बहुत सारी लिंक शेयर करते हैं, आप बहुत सारे अकाउंट्स को मेंशन कर करके बार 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 पोस्ट करेंगे तो आपका अकाउंट सस्पेंड होना तय है। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हुआ था, जिस हैकर ने मेरा अकाउंट हैक किया था उसने बार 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 रीट्वीट रीट्वीट करते करते ट्वीट रीट्वीट ट्वीट रीट्वीट करते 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 मेरे अकाउंट को पॉलिसी वायलेशन के रूल्स को ब्रेक करते हुए अकाउंट को सस्पेंड करवा दिया। कुछ ऐसा रहा। और उसके बाद में आगे की बात मैं बताता हूँ, टीम को मैंने कॉन्टेक्ट किया, लेकिन उससे इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताता हूँ। किसी भी सोशल मीडिया में या किसी भी वेबसाइट में जब आप जाते हैं, सिक्योरिटी से रिलेटेड आपको 3 से 4 ऑप्शन दिए जाते हैं। आपके पास पहला ऑप्शन होता है कि एक एक करके मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। पहला ऑप्शन रहता है आपके पास ऐप ऑथेंटिकेशन, मतलब कुछ ऐप्स के थ्रू आपको एक्सेस देनी पड़ती है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑथेंटिकेशन, गूगल ऑथेंटिकेशन सबसे पॉपुलर है, और भी ऑथेंटिकेशन एप्लीकेशंस आती हैं जहां पे आपको कुछ कोड दिए जाते हैं उन वेबसाइट्स के द्वारा, उन्हें आपको वहां पुट करना होता है और वहां पे एक मिनट का एक ओटीपी जनरेट होता है जो हर मिनट चेंज होते रहता है। मैं आपको शो करता हूं, मेरे अकाउंट सस्पेंड होने से पहले 2 से 3 महीने पहले या उससे भी ज़्यादा पहले से मैंने 2 स्टेप वेरिफिकेशन ऑलरेडी ऑन किया हुआ था और मैंने एक ऑथेंटिकेशन ऑन नहीं किया था, मैंने सारे ऑथेंटिकेशन ऑन किए हुए थे, सिर्फ की फीचर्स वाला नहीं किया था क्योंकि उसमें की परचेज करनी पड़ती है और उसमें आपको पासवर्ड्स सेव करने पड़ते हैं, तो वो मैंने नहीं किया था। अब उसमें आप देख सकते हैं गूगल ऑथेंटिकेटर में 1 मिनट का जो ओटीपी आता है वो भी ऑन था मेरा पहले से ही, आप स्क्रीनशॉट दे सकते हैं, महीनों पहले से ऑन था। और मेरा मोबाइल ओटीपी ऑथेंटिकेशन भी ऑन था, ईमेल ऑथेंटिकेशन ओटीपी भी ऑन था। उसके बाद अगर कोई लॉगिन करता तो मुझे ओटीपी ऑथेंटिकेशन आता, ईमेल पर आता, मोबाइल पर आता और ऐप ऑथेंटिकेशन एप्लीकेशन में आता, तीन जगह ओटीपी आता, तब जाके कोई भी मेरे अकाउंट को एक्सेस कर सकता था। अगर ये सारे ओटीपी बाईपास करके किसी ने लॉगिन किया है मेरा अकाउंट और उसके बाद सस्पेंड भी करवा दिया, तो फिर इसमें जिम्मेदारी किसकी है, मेरी या प्लेटफॉर्म की? आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और आगे की चीज़ बताता हूँ। फिर जो मुझे ईमेल आया था, जो मैंने ईमेल आपको दिखाया भी था, इसमें नीचे से आपको लिखा हुआ दिखाई दिया होगा, सबसे लास्ट में जो दिखाई दे रहा है तो वो देख सकते हैं सपोर्ट टीम। अगर आपको लगता है कि हमने गलती से सस्पेंड कर दिया तो सपोर्ट टीम को कांटेक्ट करें। मैंने तुरंत यहाँ आके वापस से सपोर्ट टीम को कांटेक्ट किया और ईमेल सेंड किया। एक दिन वेट किया, रिप्लाई नहीं आया। दो दिन वेट किया, रिप्लाई नहीं आया। एक दिन वेट करने के बाद में फिर मैंने Twitter की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके वहाँ पे भी सपोर्ट टीम को मेल किया और एक दिन और वेट किया। दो मेल कर चुका था और वेट किया मैंने। फिर और दूसरी जगह से मैंने Twitter की ही हेल्प सेंटर में जाके दूसरी जगह से फिर से एक और ईमेल भेजा थर्ड डे, बट उसका भी कोई रिप्लाई नहीं आया। तीन ईमेल में ऑलरेडी अलग अलग सपोर्ट टीम, मतलब जो जो सपोर्ट फॉर्म उनने फॉर्म दे रखे हैं Twitter ने, वहां जा जाके मैंने ईमेल टाइप किए, रिक्वेस्ट डाली, बट कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। रिक्वेस्ट डाली, टिकट जनरेट करके डाले, एनीथिंग, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया। Twitter को उसके बाद मैंने दो और मेल किए थे, बट उसका भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। विद प्रूफ सारे स्क्रीनशॉट मैंने शेयर किए थे, सब कुछ शेयर किया था, बट कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया Twitter से। और अपनी प्रोफाइल में जाके आपको दिखाता हूँ एज it is, यहाँ पे सब कुछ मेरा शो हो रहा है नॉर्मल सब, बट फॉलोइंग जीरो है, फॉलोअर्स जीरो हैं और यहाँ पे सारे ऑप्शन आ रहे हैं, बट ये सारी चीज़ें सबमिट अपील ये सब कुछ कर चुका हूँ मैं ऑलरेडी, सब कुछ कर चुका हूँ, बट कहीं से भी कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है Twitter का। और एक और चीज़ बताता हूँ मैं Twitter के बारे में। Twitter में सच में बहुत ज़्यादा स्पैम यूजर्स हैं और Twitter की ऑडियंस इतनी कम है कि अगर कोई भी हैशटैग आपको ट्रेंड करवाना है तो दो तीन हज़ार लोग अगर ट्वीट रीट्वीट कर दें तो वो टैग नंबर वन पे रैंक कर जाएगा आपका कोई भी हैशटैग। इतनी कम ऑडियंस है और इसमें फेक यूजर्स इतने ज़्यादा हैं कि कल परसों साहिल खन्ना के YouTube चैनल पर इंटेलेक्चुअल इंडीज पर जाके मैंने देखा था, कम्युनिटी में एक पोस्ट डाली गई थी कि क्या आपको क्या लगता है कि Twitter पर फेक यूजर्स हैं या नहीं हैं, तो वहाँ पे पांच कमेंट आए थे और पांचों के पांचों कमेंट नेगेटिव थे। दैट मीन्स Twitter में सच में स्पैम बहुत ज़्यादा होता है, Secure नहीं है और वहाँ पे पॉलिटिशियंस और बिजनेसमैन आपको ज़्यादा दिखाई देंगे। आप डिसाइड करो आपको यूज करना नहीं करना। आप, आपने अगर कोई प्रॉब्लम ऐसी फेस की है Twitter से रिलेटेड तो नीचे कमेंट करो। रुक जाओ, अभी एक और चीज़ है, ये तो एक प्रॉब्लम थी, दूसरी प्रॉब्लम शेयर करता हूँ डोमेन नेम प्रोवाइडर के साथ। अच्छा हुआ कि मैंने वहाँ पे होस्टिंग रजिस्टर नहीं की थी, वरना होस्टिंग से भी हाथ धोना पड़ता, क्योंकि उससे जैसे ही मेरा सस्पेंड हुआ वैसे ही मैंने YouTube किया और YouTube पर देखा काफ़ी सारे क्रिएटर्स ऐसे थे जिनकी वेबसाइट मोनेटाइज थी, बहुत अच्छी रन कर रही थी, बहुत अच्छी अर्निंग भी कर रहे थे, लेकिन उनकी वेबसाइट जो है होस्टिंग समेत सस्पेंड कर दी गई, उनकी अर्निंग एनीथिंग, सब कुछ खत्म हो गया जिसके ऊपर वो रिलाई कर रहे थे, काम कर रहे थे सालों से। तो ऐसा कुछ हुआ था। मैंने सबसे पहले नेमचीप से पांच डोमेन मैंने किए थे। मैं काम कर रहा था अपने वेबसाइट पर, कुछ एडिट करना था मुझे जाके पोस्ट में, क्योंकि आधी पोस्ट लिखी थी मैंने, आधी पोस्ट मेरे को और लिखने जाना था। अगले दिन जब मैंने आठ सितंबर को एडिट करने जब मैं गया तो मेरी वेबसाइट लोड नहीं हो रही थी। मैंने कहा शायद कोई प्रॉब्लम होगी होस्टिंग में। मैंने होस्टिंग को नहीं किया, मैंने डोमेन को वहां से अनअटैच किया, कैचे क्लियर करी, एवरीथिंग सब किया, इनकॉग्निटो मोड को यूज करने की कोशिश करी, बट फिर भी लोड नहीं हुई मेरी वेबसाइट। एंड then फिर मैंने सोचा चलो एक बार डोमेन नेम प्रोवाइडर के पास अकाउंट लॉगिन करके देख लेता हूँ, क्या यहाँ से तो कोई डीएनएस प्रॉब्लम नहीं आई है। तो फिर वहां पे जैसे मैं लॉगिन करने गया, वहां पे मुझे आप चेक करो कुछ ऐसा पॉपअप शो हो रहा था, लॉगिन नहीं कर पा रहा था मैं अपना अकाउंट। मैंने तुरंत वहां से टिकट रेज किया और सपोर्ट टीम को कांटेक्ट किया। सपोर्ट टीम में मुझे बताया कि आपकी जो प्रॉब्लम है आप टिकट रेज कर दिया जे, आपको एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई मिल जाएगा। बट मेरे को चौबीस घंटे वेट करना पड़ा और उसके बाद में मुझे टीम से कॉन्टैक्ट हुआ। टीम ने जो कॉन्टैक्ट किया मुझे कुछ रिप्लाई नहीं आया। उनका ऑटो जनरेटेड जो रिप्लाई था बार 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 कुछ मिनटों के बाद या कुछ घंटों के बाद बार बार मुझे वही चीजें रिपीट कर, करवाते जा रहे थे। कुछ दो एक दो वर्ड का चेंजेस था, बाकी सब कुछ वही था। तो फिर मैंने जो पहला टिकट जनरेट किया था उसमें ऑटोमेटेड मेरे को एक टिकट कंफर्मेशन आया था। एंड उसके बाद में और आया मेरे को, मैंने फिर मैंने मैनेजमेंट टीम को, रिस्क मैनेजमेंट टीम को फिर से टिकट जनरेट करके सेंड किया और उनका अगले दिन मुझे रिप्लाई आया। अगले दिन रिप्लाई आने के बाद में उनने सीधे सीधे मुझे यही बोला कि आपका अकाउंट ब्लॉक हो चुका है, जिसके अनसस्पेंशन के चांस बिल्कुल भी नहीं है, रीएक्टिवेट होगा ही नहीं। मैंने उनसे बहुत सारी बात करी, करीब तेरह चौदह ईमेल मैंने सेंड किए उन्हें, हर रिप्लाई के ईमेल, बट उनके ऑटो जनरेटेड ईमेल जैसे ही शो हो रहे थे मुझे बार बार। जिस रूल की ये लिंक दे रहे थे उस रूल में ऐसा कुछ भी नहीं था। उस रूल में लिखा था abuse, violation, child pornography, criminal content, कुछ ऐसे अगर आप पब्लिश करते हैं तो आपके डोमेन को जो है ब्लॉक कर दिया जाएगा। बट मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया था क्योंकि मेरी सारी की सारी पोस्ट हेल्थ से रिलेटेड थी। शायद ही मैंने ऐसा कुछ किया होगा, अगर बाय मिस्टेक किया भी था तो शायद मुझे नोटिफिकेशन दे देना चाहिए था। मैंने ये बोला भी कि आपको नोटिफिकेशन देना चाहिए था, आप बोल क्या रहे हैं कि रीएक्टिवेट नहीं होगा। और मैंने दो दो साल के लिए डोमेन रजिस्टर किए थे। आपको पता होगा एक साल के लिए डोमेन रजिस्टर जब करते हैं तो करीब पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये का खर्चा आता है आपका एक साल का। मैंने दो दो साल के लिए पांच डोमेन रजिस्टर किए थे। आप समझ सकते हैं कि पंद्रह से बीस हज़ार रुपए का टोटल जितनी भी मैंने सिक्योरिटीज़ वगैरह बाई की थी डोमेन्स के लिए, डीएनएस भी मैंने, एसएसएल भी, सब कुछ लिया था। तो फिर ये सारी चीज़ें करीब पंद्रह से बीस पच्चीस हज़ार का नुकसान हो गया एंड मेरी सारी की सारी वेबसाइटें शट डाउन हो गई हैं। लास्ट में जब उनने बोला था मुझे कि तुम्हारा अकाउंट रीएक्टिवेट नहीं हो सकता है, और उनने बोला था वार्निंग, ये आपके लिए एक वार्निंग है, सस्पेंसर और immediate terminate with no refund, nothing, कोई भी आपको नोटिफिकेशन नहीं दिया जाएगा सस्पेंड करने से पहले और ना ही आपको रिफंड मिलेगा, कुछ भी नहीं। मतलब कहने का मतलब आपकी एक नहीं सुनी जाएगी। टोटल बहुमत एक तरफ है, मतलब वोटिंग जो है टोटल हंड्रेड परसेंट उन सर्विस प्रोवाइडर्स के पास है। इसमें यूजर्स कुछ भी नहीं कर सकता है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता था। तो फिर मैंने लास्ट में एक ईमेल लिखा था, आप देख सकते हैं, क्योंकि मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था <laughs> तो फिर मैंने यही लिखा। एंड उसके बाद से इनका कल सुबह सात चौबीस पे मैंने ईमेल किया था एंड उसके बाद से इनका कोई रिप्लाई नहीं आया। और मुझे भी पता है मुझे अब कुछ भी वहाँ से मिलने वाला नहीं है, कुछ नहीं कर सकता था मैं। हालांकि बोलने को बहुत कुछ था मेरे पास, बहुत कुछ था, लेकिन खैर क्या फ़ायदा बोल के सब कुछ लिख दिया, सीधे भाड़ में जाओ। दूसरी cyber security की बात ये थी, इसमें भी मेरा हर चीज़ ऑन था और मैं जब भी किसी भी काम को करता हूँ तो बहुत सिंसियरली करने की कोशिश करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि मेरे वजह से किसी को भी zero point zero zero one percent भी किसी को हार्ड ना हो, प्रॉब्लम ना हो, किसी को कोई भी रूल्स ब्रेक ना हो। बट अगर उसके बाद भी मेरे साथ ऐसा होता है तो फिर, फिर तो कुछ अल्फाज ही नहीं है कहने के लिए। ये एक डायरेक्ट टू डायरेक्ट कन्वर्सेशन है आपके साथ। अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं तो आप बताओ कमेंट सेक्शन में, और मेरी प्रॉब्लम से रिलेटेड आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में बताओ, और मुझे क्या कुछ करना चाहिए। अब मैं कुछ अपने पर्सनल ओपिनियन शेयर करने की कोशिश करता हूं आपसे कि क्या मैं सही सोचता हूं, आप कमेंट में बताना। आप कभी भी किसी भी कंपनी के साथ, जैसे कि Facebook, Twitter, Instagram, anything, Google, किसी के भी साथ रजिस्टर करने की कोशिश करते हैं, पहले आप उन्हें टू स्टेप वेरिफिकेशन तुरंत ऑन कर दीजिए। YouTube चैनल जब आप वेरीफाई करते हैं तो टू स्टेप वेरिफिकेशन मैंडेटरी हो जाता है, वरना आपका चैनल वेरीफाई नहीं होगा। गूगल की सर्विस मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि वो हमेशा इतनी हेल्प करने की कोशिश करते हैं, उनके हर यूजर आपको कांटेक्ट करेंगे, जितनी भी टीम मेंबर हैं बहुत अच्छे से बात करते हैं, सपोर्ट देते हैं, बहुत अच्छा सपोर्ट सिस्टम है उनका। और भी जैसे कि फेसबुक का भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट सिस्टम है, बट थोड़ा सा लेट हो जाता है उनका, बट गूगल का उनसे, उनसे ज़्यादा बेटर है। फेसबुक का भी एज इट इज़ लगभग सही है। बाकी बहुत ज़्यादा लोगों का मैं नहीं कह सकता हूँ, कुछ कंपनियाँ ऐसी होती हैं कि जो जिनका सपोर्ट सिस्टम जिनकी सर्विसेज से भी ज़्यादा स्ट्रांग रहता है, आप उनके साथ कनेक्ट करने की कोशिश करें। अगर आपको किसी भी सोशल मीडिया या कहीं पर भी जहाँ पे आप वर्क कर रहे हैं जो प्रोवाइडर्स है वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पा रहा है, लेकिन आपने देखा है तो आप उसे उसकी प्रॉब्लम को बताइए कि ये प्रॉब्लम है, आप जल्दी से जल्दी फिक्स कीजिए। और दूसरी चीज़ ये है कि ये सारी चीज़ें मैंने अपने फ्रेंड को शेयर किया था, तो उन्होंने बोला था कि तू अपनी ईमेल वगैरह चेंज करके देख ले और पासवर्ड वगैरह चेंज कर ले, क्योंकि तेरे एक एक करके काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म के अकाउंट्स और काफ़ी सारे सोशल मीडिया के अकाउंट्स भी धीरे धीरे करके कभी ब्लॉक होते हैं, कभी सस्पेंड होते हैं, ऐसा होते रहता है। तो तू एक बार अपनी डिटेल्स को चेंज करके देख ले। एंड मैंने किया भी था, बट फिर भी वही प्रॉब्लम हुई और सब कुछ सस्पेंड हुआ। और ये मेरा Twitter अकाउंट एक बार सस्पेंड नहीं हुआ था, इससे पहले एक बार और सस्पेंड हुआ था, वो शायद महीनों पहले की बात है। मैंने सब कुछ बताया था उस समय, शायद इनकी टीम का शायद विद इन वीक रिप्लाई आया था, मतलब काफ़ी लेट रिप्लाई आया था, काफ़ी क्या बहुत ज़्यादा ले, लेट रिप्लाई आया था और रीएक्टिवेट हो गया था मेरा अकाउंट। वैसे मैंने पासवर्ड चेंज किया और उसी समय कब अब से करीब छः से सात या उससे भी ज़्यादा पहले जैसे ही मेरा अकाउंट हैक हुआ था, मैंने स्टोरी भी लगाई थी, अगर आप पहले से फॉलो करते हैं। अकाउंट हैक होने के बाद में मैंने कुछ ही घंटों में रिकवर करके सब कुछ ऑन किया था, टू स्टेप वेरिफिकेशन एवरीथिंग। लेकिन कुछ महीनों बाद फिर से अकाउंट सस्पेंड हुआ और सब कुछ खत्म हो गया। तो खैर मुझे इस चीज़ की प्रॉब्लम नहीं है, Twitter की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हमारा जो official Jitu12x user name था वो शायद कोई और ले लेगा अब, या फिर मैं प्रिफर ही नहीं करता हूँ कि रजिस्टर अगर हमारा इन फ्यूचर फिर से अकाउंट बना तो मैं सारी जगह फिर से लिंक दे दूंगा। लेकिन जहाँ जहाँ मैंने लिंक दी हुई है वहाँ से अभी हटाई नहीं है, कुछ जगह से हटा दिए मैंने, वहाँ से भी हटा दूंगा। तो कोशिश करूँगा कि जो जो होगा वो सब कुछ शेयर करते जाऊँगा आपके साथ, और अगर ऐसा कुछ भी होता है इन फ्यूचर, कभी भी कुछ भी होता है तो फिर मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और हम कोशिश करेंगे इस चैनल पे टाइम टू टाइम बने रहें, क्योंकि बहुत लंबा गैप हो गया। ये जो वीडियो आई है बहुत लंबे गैप के बाद आप देख रहे हो। थोड़ा सा कमेंट कर दो, अपनी राय कमेंट्स में शेयर करो, और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं बोलूँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए।